मई सात 2023 को दुनिया को पता चला कि इंडिया में एक 10 बाय 10 का कैफे है जो इडली और डोसा सर्व करके महीने का साढ़े चार करोड़ रुपए कमा रहा है और उनके खर्चे लाखों में भी हों तब भी वो प्रॉफिटेबल हैं करोड़ में। सिर्फ तीन बातों का ध्यान रख के इसके ऊपर हम कुछ सबूत इकट्ठे करेंगे कि क्या ये रियल है, विद एग्जाम्पल्स जो आपके अपने शहर में है और आपको पता भी नहीं।
The person you are trying to call is currently busy.
Sujit Kumar, उड़ान के को फाउंडर और Rameshwaram Cafe में एक इन्वेस्टर, जिन्होंने पब्लिकली ये रिवील किया निखिल कामत के डब्ल्यू टी एफ पॉडकास्ट के एपिसोड तीन में।
Because of, uh, if you'll see Rameshwaram, and I'll give an example.
Yeah, I've been there. Yeah,
So they cut like 7,500 bills a day.
crazy.
And they one store does 5 crore. So th- this is like 10 by 10 kind of 10 by 15 kind of store.
Store, store in a hole.
Do, do like 4.5 crore a month, almost uh, 50 crore one store of 10 by 15.
A month.
And with decent margins and all of.
This is margin. I, I'm just saying it's a 70% gross margin.
Mm.
आइए चले twelfth main road Indira Nagar Bangalore, जहां लोगों की भारी भीड़ अपनी बारी का इंतजार कर रही होगी। बारी आने के बाद उनकी प्लेट में से धुआं कुछ ऐसा उठ रहा होगा जैसे किसी ने उनके हाथ में गर्म स्टीम रख दी हो। फिल्टर कॉफी की भीनी खुशबू और हाथों में गद्देदार इडली, तो समझ जाना आप Rameshwaram Cafe पहुंच चुके हैं। दो हज़ार इक्कीस में राघवेंद्र राव और दिव्या राघवेंद्र राव ने अपने दो आउटलेट्स खोले बैंगलोर के अंदर। Rameshwaram Cafe एक ट्रिब्यूट है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को, जैसा इनके फाउंडर्स बताते हैं। एक बात आपने गौर करी, लॉन्च हुआ था ये दो हज़ार इक्कीस में, यानी शुरू से इन्होंने अपनी एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ को पकड़ रखा है। अगर मैं इनका जे कर्व ग्राफ बनाऊं तो वो कुछ ऐसा दिखाई देगा, जहां जे की जरूरत ही नहीं। साउथ इंडिया में साउथ इंडियन क्विजीन का स्कोप हमेशा से रहता है, चाहे वहां कितने भी कॉम्पिटिटर्स क्यों ना हो। जैसे इनके कॉम्पिटिटर्स बहुत ज्यादा रिनोन्ड ब्रांड अस्सी सालों से बने हुए हैं विद्यार्थी भवन। लेकिन तब भी सवाल आता है कि Rameshwaram Cafe शुरू से ही प्रॉफिटेबल कैसे है। इसको हम थोड़ा डीप में समझते हैं। Rameshwaram Cafe एक qsr मॉड्यूल पे काम करता है, यानी क्विक सर्विस रेस्टोरेंट। लोकल भाषा में इसे दर्शनीज भी कहते हैं, जिसका काम है कम से कम menu items, low cost, quick service, बैठने की कम जगह और कैजुअल माहौल में लोगों को ज्यादा से ज्यादा वैल्यू सर्व करना। क्विक सर्विस अलाउ करता है कि भैया ज्यादा से ज्यादा क्राउड को आप इजीली मैनेज कर सकते हैं, जहां पर सर्विस को प्रायोरिटी इतना ज्यादा नहीं माना जाता। सर्विस मतलब अपना ऑर्डर खुद आके ले लो तो अच्छा है। तो Rameshwaram Cafe यहाँ पर तीन बातों का ध्यान रख के अपने qsr फूड चेन को इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना रहा है। पहला, उन्होंने लोगों को टारगेट नहीं किया है, समय को टारगेट कर रखा है। एग्जाम्पल से समझते हैं। Rameshwaram Cafe twelfth main road Indira Nagar में स्थित है, जहां सुबह साढ़े पांच बजे से लोग घरों के बाहर निकलते हैं, वॉक करने के लिए नहीं, पैसा कमाने के लिए। तो सोचो ब्रेकफास्ट कौन बनाएगा। कैफे की ऑफिशियल टाइमिंग जो है वो सुबह छह बजे से दोपहर एक बजे तक है, जहां हम अगर नॉर्थ इंडिया में आ जाएं या बहुत से नॉर्मल रेस्टोरेंट्स को भी देखें तो वो दोपहर से रात के टाइम को अपना पीक टाइम मानते हैं। वहां वो लोग टारगेट करते हैं अपने कस्टमर्स के मूड और उनके फ्री टाइम को। उनका कॉन्सेप्ट सिंपल होता है कि जब इंसान फ्री होगा तभी तो ठीक से खा पाएगा और तभी तो ऑर्डर करेगा, तो उसी टाइम पे खोलो जिस समय वो फ्री होता है। लेकिन यहाँ Rameshwaram Cafe ने बिल्कुल उल्टा काम किया। उन्होंने लोगों के फ्री टाइम को नहीं, बिजी टाइम को टारगेट किया। मैं आपको बता दूं, अगर ये टाइम जोन जो है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे होता तो कितना बड़ा लॉस हो सकता था Rameshwaram Cafe को, इसको समझते हैं। अगर यहाँ सुबह 10 बजे से आप खोलते Rameshwaram Cafe, तो जो ऑफिसेज या काम पे जाते हैं लोग, वो मैक्सिमम बेंगलोर के ट्रैफिक को ध्यान में रखते हुए डेढ़ से दो घंटा पहले निकलते हैं। तो अगर 10 बजे कैफे खुला तो आपको लगभग 55% वर्किंग कस्टमर से हाथ धोना पड़ेगा। अगर यही टाइमिंग हम दोपहर 1 बजे से शाम 8 या 9 बजे तक रखें तो उस टाइम जोन में इंदिरा नगर ट्वेल्थ मेन रोड, वहां का माहौल कुछ ऐसा होता है जहां एग्रेशन, एंजाइटी, डिप्रेशन, टेंशन जल्दी घर पहुंचने की लगी रहती है। तो वहां भी आपको सिर्फ 32% ही वर्किंग प्रोफेशनल्स मिलेंगे अपने आउटलेट के अंदर, और बेंगलोर में सभी तो प्रोफेशनल हैं। इस बात को मैंने रिकन्फर्म किया अपने दोस्तों से जो अभी बेंगलोर में। उन्होंने एक और चीज बताई जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि कॉलेज से भले ही 70 किलोमीटर दूर हो शहर, लेकिन Rameshwaram Cafe में स्टूडेंट्स जो हैं वो प्लान करके जाते हैं मीट के लिए। इसे हम कहते हैं time targeting. Product, price, place, promotion के बाद ये एक नया चैप्टर है बिजनेस नीश के अंदर। वैसे आप अगर गए हैं Rameshwaram Cafe तो आपको अभी देखने को मिल रहा होगा कि ये 4-5 बजे तक भी सर्व करते हैं ड्यू टू हाई डिमांड्स, वरना इनका ऑफिशियल टाइम इनकी ही वेबसाइट पे लिखा हुआ है 6 से 1। दूसरा location, Rameshwaram Cafe one of the most busiest main road पे लोगों को सर्व करता है और यही कारण भी बना उनके बंद होने का 2022 में ड्यू टू ट्रैफिक जैम और सिंगल यूज प्लास्टिक का कचरा। तो लोकल अथॉरिटीज ने इन्हें मना किया और इन्हें शट डाउन करवाया, लेकिन लोगों की मांग पे इनको दोबारा स्टार्ट किया गया और अब सिंगल यूज प्लास्टिक के बिना। Rameshwaram Cafe की लोकेशन जो है वो 3 कैटेगरीज में डिवाइडेड है, ओपन फेस एंट्री और साइड सिटिंग्स, दूसरा एल शेप्ड फेसिंग, तीसरा ऐसी जगह जहां ना चाहकर भी लोग रुके, उन्हें गाड़ी रोकनी ना पड़े। आप Rameshwaram Cafe का कैजुअल माहौल तो देखेंगे ही, लेकिन इनका ओपन फ्रंट जहां दरवाजा भी खोलने की जरूरत नहीं, जैसे बर्गर किंग, मैकडोनल्ड्स, KFC में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ नहीं। यहाँ आप सीधा एंट्री ले सकते हैं और अपना ऑर्डर कर सकते हैं। ये ओपन फ्रंट उन्हें मौका देता है कि उनके कस्टमर्स जो हैं वो एक बार आके जरूर देख लें, और सिटिंग्स जो होती हैं वो ज्यादातर आपको साइड में देखने को मिलेंगी ताकि ओपन फ्रंट से लोग देख सकें। अब आप कह रहे होंगे यार इसमें क्या बड़ी बात है, ये तो सब लोग करते हैं, लेकिन फॉर एग्जाम्पल CSBT या एमबीए चाय वाला अपनी एंट्री के सामने सिटिंग्स को प्रेफर करता है। वहीं बर्गर किंग, मैकडीज में साइड एंट्री और फ्रंट फेसिंग सिटिंग रहती है। दूसरा, इनके कुछ आउटलेट्स आपको एल शेप्ड प्रॉपर्टीज में देखने को मिलेंगे। उन्होंने बिल्कुल रोड के एंड में अपने कैफे खोल रखे जहां पर जहां पर उन्हें टू वे बेनिफिट देखने को मिलता है, यानी दो रास्ते हैं उन तक पहुंचने के, दो फ्रंट एंट्रीज। और एक और बात जो इनके आउटलेट्स में देखने को मिलती है, लैंडमार्किंग। एग्जाम्पल के लिए इनका ये आउटलेट पेट्रोल पंप के जस्ट साइड में, जहां पेट्रोल पंप वाला भी इनका एक बिजनेस पार्टनर हो सकता है। खैर मजाक की बात साइड में, लेकिन सोचने वाली बात है, गाड़ियां आएंगी पेट्रोल पंप पे, लेकिन अगर आप पेट्रोल पंप पे विद फैमिली गए तो बोल दो आप जब तक पेट्रोल डलवाओ हम कुछ खा के आते हैं। लोकेशन सही होने के सबूत तो आपको अपने शहर में भी देखने को मिलेंगे। कुछ टाइम पहले मैं ग्वालियर में था, जहां पर लोगों ने मुझे कहा कि आप इस जगह जरूर जाइए और एक बार टेस्ट कीजिए। तो इनको कहते हैं अन्ना डोसा वाले। इनका पीक टाइम शाम छह बजे से होता है और भीड़ तो आप देख ही रहे हैं। तो इसमें एक बात और नोटिस करने वाली है कि ये भी मेन रोड पे है, एल शेप प्रॉपर्टी तो नहीं बोल सकते, लेकिन टू वे प्रॉपर्टी जरूर है ये, इवन तीन भी रॉन्ग साइड वाले। ऐसे में मैं दूसरी लोकेशन पे भी गया तो वहां भी मुझे सेम सिचुएशन देखने को मिली, main road, QSR, two way entry और भीड़। तीसरी चीज ये इस्तेमाल करते हैं वो है self service methodology. Rameshwaram cafe में आप अपना ऑर्डर बोल के नहीं, बुक करते हैं ऑनलाइन डैशबोर्ड्स के साथ, जो एक और फ्लेक्सिबिलिटी इन्हें प्रोवाइड करता है और इनके पीक टाइम में भी आपको क्विक सर्विस मिल जाती है एज अ कस्टमर। इन सब के अलावा ये ऊपर से तड़का भी लगाते हैं सोशल मीडिया का, यानी किसी टेक सेवी की जरूरत नहीं है। लोग आते हैं, इनकी वीडियो बनाते हैं, इनको टैग करते हैं, ये उन वीडियोस को मेंशन करते हैं, अपने इंस्टाग्राम पेजेस बना रखे हैं और उससे इनकी फ्री marketing हो जाती है। और खैर इस पॉडकास्ट के बाद तो कुछ भी नहीं। वैसे ऐसा नहीं है यहाँ सिर्फ इडली और डोसा ही बेचा जाता है, बिरयानी भी यहाँ की बड़ी फेमस है और इनकी अपनी कुछ रेसिपीज हैं जो हम जाएंगे तो टेस्ट करेंगे। आ, उसके लिए टिकट करानी पड़ेगी, लेकिन जब तक टिकट हो रही है आप लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हैं जहाँ पर हमने स्टिंग ऑपरेशन किया था चाय वाला का। और राइट वाली वीडियो में आजकल आप ऐसा क्यों देख रहे हैं कि पंद्रह साल के बच्चे भी करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, उसकी रियलिटी और उसकी जड़ के पीछे हम गए हैं राइट वाली वीडियो में। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।